आज लेवल सबके निकलेंगे, लेकिन निकलेंगे जो इस Tier list में खड़ा होगा। इंडियन cricketers की Tier list रेडी है, जिसको पांच कैटेगरीज में मैंने डिवाइड कर दिया है। Legend, almost legend, above average, cricketer या फिर ऑलमोस्ट क्रिकेटर। तो चलिए मैं सारे प्लेयर्स को उनमें शफल करूंगा, डिवाइड करूंगा, लेकिन please don't be too quick to जज। मैं मेरा एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करूंगा और एंड में शायद अगर मुझे एक दो नाम reshuffle करने हो तो वो भी करूंगा। तो चलो शुरू करते हैं, लेट्स गो। सबसे पहला प्लेयर रविचंद्रन अश्विन। ठीक है, अगर अश्विन 2024 में किसी और भी देश में होता ना तो तीनों फॉर्मेट्स खेलता या एक आध दूसरे फॉर्मेट का कैप्टन भी होता, इतना इस प्लेयर में पोटेंशियल है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इंडिया में कंपटीशन ज़्यादा है, इसकी वजह से अश्विन हमेशा भुगता है और हम इंडियंस भी भुगते हैं। डब्ल्यूटीसी फाइनल्स अश्विन को नहीं लिया और इसलिए ट्रॉफी भी नहीं मिली, इसलिए अश्विन को मैं डालूंगा ऑलमोस्ट लेजेंड में। Next up is Bhuvneshwar Kumar. यार भुवी का प्राइम एरा ना, वो 2014-15 के टाइम का भुवी मुझे याद आता है। उस टाइम में ना इंडिया के पास ना पेसर बॉलर ही नहीं हुआ करता था, वो रैंडम बॉलर्स ने कुछ आके डेब्यू किया था, कोई भी नहीं चल रहा था, like Pankaj Singh and everyone. लेकिन भुवनेश्वर कुमार ने अपने इंटरनेशनल करियर के पहले बॉल से ही दिखा दिया कि I am here to rule. वो भुवी का गोल्डन एरा अनफॉर्चुनेटली खत्म हो गया है, क्योंकि करंटली अभी बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और कमबैक मुश्किल लग रहा है, बट आईपीएल में हमेशा मचाता है भुवी। तो भुवनेश्वर को मैं डालूंगा अबव एवरेज में। Next up is Jasprit Bumrah. यार बुम बुम को ना यार दिल करता है अभी से लेजेंड में डालूं, बट नहीं, बुम बुम जाएंगे ऑलमोस्ट लेजेंड में, क्योंकि यार बुमराह जैसा और कोई नहीं है। ठीक है, जस्सी जैसा कोई नहीं है, ये हमें सभी को पता है। लेजेंड में डालेंगे लेकिन बहुत साल बचे तो उसके बाद डालेंगे। करंटली बुमराह अभी से ऑलमोस्ट लेजेंड है, बहुत साल खेलना बचा है, फिंगर्स क्रॉस इंडिया के लिए वो 35, 39, 43 सारे वर्ल्ड कप्स में इंडिया के लिए वो खेलने चाहिए। नेक्स्ट अप गब्बर। यार गब्बर और ICC टूर्नामेंट्स की ना अलग ही प्रेम कथा हुआ करती थी। यार गब्बर मेरे हिसाब से जाने चाहिए अबव एवरेज में, क्योंकि उनका जो यार 10 साल वगैरह ओपन किया है इंडिया के लिए और रो, रोहित के साथ ओपन किया, वो हम काफ़ी मिस करेंगे। रिटायरमेंट अभी तक नहीं ली है, आईपीएल खेलते हैं, बट इंडिया के लिए कंट्रीब्यूशंस हम हमेशा याद रखेंगे, स्पेशली 2013 के गोल्डन बैट विनर थे गब्बर। तो यार गब्बर अबव एवरेज में पक्का बनते। Next up is Prithvi Shaw. यार एक टाइम पे लगा था ये ऑलमोस्ट Sachin Tendulkar है, लेकिन अभी ये ऑलमोस्ट क्रिकेटर भी नहीं रहा, क्योंकि कुछ हरकतों की वजह से और डिसिप्लिन ना होने की वजह से पृथ्वी शॉ और without any hesitation almost cricketer में डालूंगा। Next is MS dhoni. यार धोनी को तो ना मैं बिना देखे ही लेजेंड में डाल सकता हूँ। रुको रुको डाल रहा हूँ।
गया गया। ए, ए, नहीं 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 अबव एवरेज नहीं भाई लेजेंड लेजेंड हाँ लेजेंड में धोनी जाता है। कपिल देव के बाद ICC ट्रॉफी जिताने वाला एकमेव कप्तान नहीं है। Rohit Sharma भी है उस लिस्ट में। यार मैंने ऐसे ही बोल दिया यार, मुझे थोड़ा वो रियलिटी चेक चाहिए था। बट एनीवेज MS dhoni का कॉन्ट्रीब्यूशंस ऑन द फ़ील्ड के साथ ऑफ़ द फ़ील्ड भी काफी ज्यादा इंडियन Cricket के लिए प्लेयर्स जैसे चीकू और ऋषभ पंत अभी भी काफी ज्यादा इंस्पिरेशन लेते हैं धोनी से। तो फिर या धोनी विदाउट अ डाउट जाते हैं लेजेंड में। नेक्स्ट इज, अरे ये क्रिकेटर के लिस्ट में कमेंटेटर क्या कर रहा है? डी के कमेंटेटर है राइट? नहीं गाइज, डी के ने MS dhoni से भी पहले इंटरनेशनल डेब्यू किया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो अपनी पोजीशन पे पकड़ नहीं बना सके। तो डी के को मैं सिर्फ एक वो रिमाइंडर देने के लिए कि ये कमेंटेटर नहीं क्रिकेटर है, क्रिकेटर में डाल रहा हूँ फिलहाल। नेक्स्ट इज जी जी गौतम Gambhir के कॉन्ट्रीब्यूशंस, अभी उनका जीजी एरा भी स्टार्ट हो गया है, लेकिन GG as a player specially in ICC tournament, specially in 2011 World Cup finals, यार जीजी ना डेफिनेटली ऑलमोस्ट लेजेंड में बनता है यार। अभी तो और जीजी को ट्रॉफी उठाने दो प्लेयर्स के साथ, जीजी को फिर से लेजेंड में डाल देंगे, ठीक है। फिलहाल तो जीजी ऑलमोस्ट लेजेंड में बनता है। Next is Shubman Gill. Shubman Gill को हमने 2020 से देखा और अभी तक ये चार, तीन चार साल में एकदम प्रॉमिस दिखा है बंदे में। नेक्स्ट कोहली बोलते हैं, फ्यूचर सेंसेशन बोलते हैं, जनरेशनल टैलेंट भी बोलते हैं, कैप्टनशिप भी दे दी, वाइस कैप्टनशिप भी दे दी, आ, लेकिन अभी तो फिलहाल तक उसे अगर जज किया जाए तो मेरे हिसाब से अबव एवरेज प्लेयर है। आगे आगे जाएंगे एक दो साल बाद, दो तीन साल बाद पक्का ऑलमोस्ट लेजेंड में चले जाएंगे। अभी तक के लिए तो almost average. Next is Harbhajan Singh. Bhajji पा ने जब भी डेब्यू किया था ना, तहलका किया था, ठीक है, तहलका किया था, लेकिन अभी डालूंगा अबव एवरेज में। इसके पीछे रीजन है ग्रेग चैपल का। यार भज्जी काफी अच्छा बॉलिंग करता था, भज्जी और इरफान पठान, लेकिन चैपल ने कहा यार बॉलिंग तो ऑलरेडी अच्छे कर रहे हो, क्यों ना बैटिंग पे ध्यान दो। तो इनकी बैटिंग सुधारने के चक्कर में उनकी बॉलिंग खराब हो गई। लेकिन फिर भी भज्जी का काफी अच्छा करियर था ऑन द फील्ड, अभी ऑफ द फील्ड भी कॉमेंट्री काफी अच्छे से कर रहे हैं। तो फिलहाल तो अबव एवरेज में खुशी खुशी जाना चाहिए। अगला है ईशान किशन। गाइज आपको याद दिला दूं, ईशान किशन ये एक क्रिकेटर हुआ करता था। वो मेंटल ब्रेक लेने से पहले, दुबई में पार्टी करने से पहले एक टाइम ऐसे था जब हम कहते थे कि यार पंत के बाद तो यही अपनी जगह, यही अपनी पकड़ फिक्स कर लेगा, बट अनफॉर्चुनेटली वैसा नहीं हुआ और बीसीसीआई ने कॉन्ट्रैक्ट भी छीन लिया। लेकिन ऑलमोस्ट क्रिकेटर में मैं ईशान किशन को पृथ्वी शॉ के बाजू में नहीं देख सकता। एक रिमाइंडर कि वो भी एक अच्छा क्रिकेटर है, मैं ईशान किशन को क्रिकेटर में डालूंगा। Next is Krunal Pandya. Okay, I think Krunal Pandya काफी अंडररेटेड बॉलर है। मैं इनकी बैटिंग का फैन नहीं हूँ, बैटिंग स्टाइल का बिल्कुल भी फैन नहीं हूँ। वो शॉट मारने के बाद काफ़ी ऑकवर्ड पोजीशन में आ जाते हैं और कृणाल पांड्या का वो एक मीम याद आ जाता है बैटिंग करते टाइम, अगर मैं बैटिंग कर रहा हूँ तो पीछे स्टंप किसने रखे हैं एंड एवरीथिंग। बट कृणाल पांड्या एक हैंडी बॉलर था जो पावर प्ले में बॉलिंग करता था, जो आपको क्रूशियल ओवर्स भी डालता था, डेथ बॉलिंग भी कर सकता था और जडेजा जैसे फास्ट फास्ट ओवर खत्म करता था। तो इसलिए कृणाल पांड्या को तो मैं डालूंगा अबव एवरेज में नहीं डाल सकता यार, भज्जी के बाजू में नहीं डाल सकता, क्रिकेटर में डाल देते, कृणाल पांड्या को क्रिकेटर में डाल देते। Next is Ravindra Jadeja. Jaddu को ऑलमोस्ट लेजेंड में डाल सकते थे, बट अभी फिलहाल तो अबव एवरेज में डालेंगे। भले ही टी ट्वेंटी I में इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है, लेकिन बहुत बड़ा करियर बचा है और बहुत साल खेलेंगे टेस्ट और ओडीआईज में, तो I think above average player तो जड्डू पक्का है। अगला क्रिकेटर नहीं, अगला कमेंटेटर है आकाश चोपड़ा। आकाश चोपड़ा हम सभी को लगता है कमेंटेटर होंगे, लेकिन वो एक एक्सेप्शनल क्रिकेटर थे रणजी के। इंडिया में इतनी सक्सेस नहीं मिली, लेकिन एक रणजी प्लेयर दिल्ली के इनके काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड्स है। तो आकाश चोपड़ा को मैं अपने कमेंटेटर फ्रेंड के बाजू में डालूंगा, डीके के बाजू में। I think it's fair यार, बट आकाश चोपड़ा का मैं बहुत बड़ा फैन हूँ। Anyways, next is KL Rahul. KL Rahul का तो मैं सबसे बड़ा फैन हूँ यार, क्योंकि आप सभी KL Rahul को अभी के रिसेंट ईयर्स में जज करेंगे, मैं जज करता हूँ 2017 से लेके 2019 का उनका प्राइम एरा, जिसमें ना राहुल ने बॉलिंग छोड़ के सब कुछ करा, कीपिंग करी, बैटिंग करी, कैप्टनशिप करी, इंडिया को मैचेस भी जीता है। तो यार KL Rahul को तो डेफिनेटली अबव एवरेज तो बनता ही है। नेक्स्ट यार KL Rahul के मित्र हर जगह पे लाइक पार्टनर इन क्राइम जो होते हैं Hardik Pandya, यार तो डेफिनेटली उनके बाजू में ही जाएंगे। I think Hardik Pandya का बहुत बड़ा करियर बचा है, एक एक्सेप्शनल स्किल सेट है इनके पास जो काफ़ी रेयर है। 140 प्लस, 145 प्लस बॉलिंग डालते हैं, अच्छी बॉलिंग डालते हैं, ऊपर से वो क्रूशल बैटिंग भी करते हैं और डेथ स्लॉगर भी है, हीटर भी है। I am sure अपने करियर के एंड तक तो वो डेफिनेटली ऑलमोस्ट लेजेंड क्या लेजेंड भी हो सकते हैं। Next is Ajinkya Rahane. अभी आप सभी मुझे लगता है अजिंक्य रहाणे को क्रिकेटर में डालोगे, लेकिन मेरे हिसाब से वो जाने चाहिए अबव एवरेज में, जिसके लिए मेरे पास सिर्फ आपके पास एक वर्ड है, गाबा। डेफिनेटली अब अजिंक्य रहाणे वहां जाते हैं। Next is Rahul Dravid. Dravid को ऑलमोस्ट लेजेंड में डाल सकते थे, लेकिन रिसेंटली एक वर्ल्ड कप जीत कर अपना सपना पूरा कर दिया है, इसलिए मेरे हिसाब से Rahul Dravid लेजेंड में एकदम ही डिजर्विंग है। यार सालों से सपना था, कितने सारे वर्ल्ड कप खेले, एक में भी सक्सेस नहीं मिला, वो वर्ल्ड कप की ट्रॉफी नहीं उठाई। अभी फाइनली कोहली ने ट्रॉफी दी और बोली यार ले लो, एंजॉय करो। काफ़ी ज़्यादा अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन है, स्पेशली इनका जो एकदम ऐसे साइड लाइन हो जाता है वो अंडर 19 का इनका कॉन्ट्रीब्यूशन। ऋषभ पंत, ईशान किशन, यशस्वी जायसवाल, ये सारे बड़े बड़े प्लेयर्स ना Rahul Dravid ने लाया। तो द्रविड़ विदाउट एनी हेजिटेशन आप लेजेंड में जाते हो। Next is Rohit Sharma. यार Rohit Sharma तो आप सभी को नो ब्रेनर है यार कि मैं कहाँ पे डालूंगा। Rohit Sharma स्ट्रेट अवे जाने चाहिए लेजेंड नहीं ऑलमोस्ट लेजेंड में।
Let me explain. देखिए, Rohit Sharma के बहुत से साल बचे। रोहित और विराट ने जैसे टी ट्वेंटी I में एक साथ रिटायरमेंट ली थी, वैसे आगे जाकर भी बहुत सालों बाद वो रिटायरमेंट लेंगे 2027 वर्ल्ड कप के बाद। ये मैं नहीं, ये जीजी कह रहा है। तो रिटायरमेंट होने से पहले दो चीजें जो हमें इनसे चाहिए, Rohit Sharma से ओडीआई का 300 और Virat Kohli के 100 100। तो फिर तब तक के लिए ऑलमोस्ट लेजेंड में डाल देते हैं, बट आपको भी पता है, मुझे भी पता है, आज नहीं तो कल लेजेंड में जाना ही है। इसलिए I think मैंने रीजन आपको अच्छे तरीके से दिया। Rohit Sharma पक्का ऑलमोस्ट लेजेंड में बनता है, उसके बाद में रोको भी आएगा। Next up is Sachin Tendulkar, the god of cricket. यहाँ पे एक अलग से कैटेगरी होनी चाहिए थी जिसपे लिखा है गॉड और सिर्फ एक ही नाम होना चाहिए था Sachin Tendulkar का। यार पहले तो लेजेंड में सबसे पहला डाल दूं। अ, सचिन के ये जो लॉकडाउन किड्स है ये बोलेंगे कि सचिन का रिकॉर्ड देखो, इतने ज़्यादा रन, 18,000 से ज़्यादा run and everything. But Sachin Tendulkar की एक चीज़ जो मुझे लगता है काफ़ी अंडररेटेड थी, इन्होंने ना एक नया एरा स्टार्ट किया। सचिन के पहले सभी टुचुक टुचुक खेलते थे, ठीक है, किसी ने सोचा नहीं था कि पाकिस्तान के 150 प्लस बॉलर्स को कोई हिटिंग भी कर सकता है, कोई बैक टू बैक सिक्सेस भी मार सकता है, कोई अग्रेसिव इंडियन बैटर भी खेल सकते हैं उनके सामने। अपना रिकॉर्ड काफ़ी खराब है उनके सामने ओडीआई में अभी भी। वो क्यों खराब है? क्योंकि उनके बॉलर्स एकदम ही एक्सेप्शनल हुआ करते थे। ये जिंक्स तोड़ा Sachin Tendulkar ने, और उन्हीं को देख के इतने सारे ये क्रिकेटर्स, इनमें से I think इनमें से ऑलमोस्ट 30-40% लोग सचिन को देख के क्रिकेटर बनने का सपना लिया होगा। So I think Sachin Tendulkar को हैट्स ऑफ है, लेजेंड का पहला नाम without a doubt Sachin Tendulkar. Next up is Ambati Rayudu. Ambati Rayudu above average हो सकते थे, लेकिन इनके साथ ना 2019 में एक हादसा हुआ जिसका नाम था विजय शंकर, जिसकी वजह से, अ, क्रिकेटर में डालना पड़ेगा अनफॉर्चुनेटली, बट काफी अच्छा प्लेयर, ठीक है, बट जितना अच्छा प्लेयर ना उतना ही बुरा कमेंटेटर है। <laughs> नेक्स्ट अप वीरूपा जी, ये भी एक न्यू एरा स्टार्ट कर दिया। I think वीरूपा जाने चाहिए, ऑलमोस्ट लेजेंड में जा सकते हैं। वीरूपा ऑलमोस्ट लेजेंड में जा सकते हैं क्योंकि इन्होंने भी एक न्यू एरा स्टार्ट किया था, वो जो कि टेस्ट में अग्रेसिव ओपनर का, ठीक है। किसी ने नहीं सोचा था कि एक ओपनर टेस्ट के बॉलर को पहली बॉल से अटैकिंग कर रहा है। सबको लगता था यार टेस्ट में सेकंड थर्ड सेशन में मारना चालू करेंगे, लेकिन नहीं। वीरेंद्र सहवाग चाहे वो 93 पे हो, 193 पे हो या फिर 293 पे हो, हमेशा वो सिक्स के लिए ही गए। तो उनके इस अंदाज के लिए, अलग से अंदाज के लिए यार ऑलमोस्ट लेजेंड में तो वीरूपा पक्का बनते हैं। उनका कमेंट्री और उनका एनालिसिस भी मुझे काफी अच्छा लगता है। Next is the great podcaster Amit Mishra ji. Mishra ji, आपने क्यों ऐसा किया? आपको क्या जरूरत थी अचानक से आउट ऑफ नोवेयर? यार Virat Kohli बेचारा इंडिया में भी नहीं है, लंदन में अपना his minding his own business, वो सब अपना काम कर रहा था, अपने बच्चों के साथ फैमिली टाइम स्पेंड कर रहा था, लेकिन नहीं, आपको उसी का नाम लेना था, आपको फेमस बनना था, आपको अपना पीआर बढ़ाना था। लेकिन आपको मैं ऑलमोस्ट क्रिकेटर में डाल सकता था पृथ्वी शॉ के बाजू में, लेकिन नहीं, आप एज ए क्रिकेटर थोड़े अच्छे थे ये मैं जानता हूँ, आपने 2014 का वर्ल्ड कप भी खेला है, तो टेस्ट में भी आपका अच्छा रिकॉर्ड है, तो why not Amit Mishra cricketer में फिलहाल डाल देते। मोहम्मद शमी, शमी का एक गोल्डन एरा था 2014 के टाइम पे, जिसपे इंडिया के पास एक ना एक पेसर ही नहीं हुआ करता था, मतलब फास्ट पेसर ही नहीं हुआ करता था। भुवनेश्वर को बोलते थे यार 125 130 करता है, लेकिन शमी आया वो जो पेसर और एकदम सीमर चाहिए था, इंडिया के पास सीमर नहीं था। अभी भी होपिंग कि उनका रिकवरी जल्दी से हो जाए, तो शमी भी अबव एवरेज में जाएंगे। नेक्स्ट is Sreesanth. अगर प्राइम श्रीशांत की बात करें तो फिर वो अबव एवरेज में होना चाहिए था डेफिनेटली, लेकिन जो वो हादसा हुआ उसके बाद ऑलमोस्ट क्रिकेटर में मैं डालना चाहूँगा, क्योंकि अगर मैंने श्रीशांत को अबव एवरेज में डाल दिया तो वो बाकी के प्लेयर्स के साथ, उस लिस्ट वाले प्लेयर्स के साथ नाइंसाफी होगी, क्योंकि गेस what, दूध का धुला कोई नहीं होता, ठीक है, और ये Gambhir को अच्छी तरीके से पता है। <laughs> Anyways, next is Surya Kumar Yadav, without any hesitation above average player, और I think अभी तक कैप्टन भी बन गए और end of his career almost legend में भी चले जाएंगे। इंडिया का सबसे highest T twenty I ranking, सबसे ज़्यादा समय तक का इनका रिकॉर्ड है और 360 प्लेयर है अपना खास एकच वादा सूर्या दादा, वर्ल्ड कप का कैच अभी तक अभी तक नहीं भूले, कोई भी नहीं भूले होंगे। Next is Stuart Binny. Stuart Binny को डाल देंगे ऑलमोस्ट क्रिकेटर में, क्योंकि हम इंडियंस हैं, हम बांग्लादेशी नहीं है जो आपको देख के डर जाएंगे आपके सिक्स पर से। I think Stuart Binny से ज़्यादा इंडियन Cricket को कंट्रीब्यूट मयंती लैंगर ने किया। So Stuart Binny almost cricketer में जाएंगे, लेकिन इनकी एक काफ़ी अच्छी एक मेमोरी है, ठीक है। 2014 का लॉर्ड लॉर्ड्स का जो फर्स्ट टेस्ट मैच जीते थे धोनी के अंडर, उसमें स्टुअर्ट बिन्नी प्लेइंग इलेवन में था, वो याद है ना, कैच पकड़ के उनका पैर का सेलिब्रेशन, या he was there. Next is Virat Kohli. यार मेरा मन कर रहा है यार मेरे एक्सप्लेनेशन के बावजूद इसे लेजेंड में डाल दूं, लेकिन घाई क्या है यार, जी जी ने कहा घाई मत करो, आराम से will take our time, कल जाना ही है लेजेंड में, अभी पहले हंड्रेड हंड्रेड होकर रहेंगे। पहली बार देख रहे हो कि श्रीलंका और वेस्ट इंडीज जैसे टूर पे अपने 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 प्राइम प्लेयर्स जाने लगेंगे, तो फिर कोहली अपने हंड्रेड हंड्रेड की तरफ और भी पास जाएगा। तो ऑलमोस्ट लेजेंड है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट लेजेंड की स्टार्टिंग ही रोको से होगी। नेक्स्ट is Yuvraj Singh. देखिए युवराज सिंह ना डेफिनेटली विदाउट अ डाउट जाने चाहिए ऑलमोस्ट लेजेंड में, लेकिन अबव एवरेज में डालूंगा मैं यूवी को। उसका रीज़न ये है कि युवराज सिंह ना अपने एंड ऑफ his career उनके साथ अच्छा नहीं हुआ। युवराज सिंह को वो हैप्पी एंडिंग नहीं मिले, स्पेशली 2017 चैंपियंस ट्रॉफी के बाद युवराज सिंह को ना वो उतना उतनी वैल्यू नहीं मिली, उन्हें साइडलाइन किया गया और इनका टेस्ट का भी रिकॉर्ड इतना कुछ खास नहीं है। बट युवराज ने 2011 वर्ल्ड कप हो या 2007 वर्ल्ड कप हो, यार अपने दम पे जीता है यार। I think नहीं यार, I think बनता है यूवी का ऑलमोस्ट लेजेंड में बनता है।
I change my mind, let's go. Next is Zaheer Khan. यार जहीर खान तो ऑलमोस्ट लेजेंड में जाने चाहिए, बट करियर का एंड इतना हैप्पी नहीं हुआ, तो फिलहाल तो अबव एवरेज में डालते हैं। Let's see आगे क्या होता है। Last player is Arjun Tendulkar, जिन्हें मैं डालूंगा ऑलमोस्ट क्रिकेटर में। यार हम ना अर्जुन तेंदुलकर को उसके डैड से कंपेयर करते हैं, गॉड ऑफ Cricket से कंपेयर करते हैं, जो नहीं करना चाहिए। बंदे का अलग स्किल सेट है, अलग प्रेशर में वो अपना करियर बना रहा है and he is working hard. I think Arjun Tendulkar अभी फिलहाल तो ऑलमोस्ट क्रिकेटर है अपने बेस्टी के ही लिस्ट में। वो और पृथ्वी शॉ काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स है, फिलहाल तो ऑलमोस्ट क्रिकेटर है, बट मुझे इंट्यूशन आ रहा है कि फ्यूचर में हम इसे सिर्फ सचिन का लड़का ऐसा याद नहीं करेंगे, ठीक है। तो फिर ये थी मेरी लिस्ट। अबव एवरेज में काफ़ी लोग आ गए यार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह आ गए। अबव, अबव एवरेज की प्लेइंग इलेवन बना दूँ क्या? रुको हाँ एक सेकेंड। गब्बर और रहाणे हो गए, फिर Shubman Gill at three, Sky at four, okay Sky at four, उसके बाद में Rahul at five, Pandya at six. ओ ये प्लान भी नहीं था, अबव, अबव एवरेज की प्लेइंग इलेवन हो रही है। उसके बाद Jaddu at seven, Bhuvi at eight, oh Bhuvi eight, Bhajji nine, Shami ten, Zaheer eleven. वाह, अबव एवरेज की प्लेइंग इलेवन भी हो गई है यार, काफी अच्छी भी लग रही है यार, वाह why not. लेकिन आई थिंक uh, ये थी मेरी टीयर की लिस्ट। आप बताओ इसमें से, एक सेकेंड मैं एक बार चेक करता हूँ कि कुछ चेंज करना है क्या। I think I am happy with this, I am happy, सही है मेरे हिसाब से ये अच्छी अच्छी टीयर बन गई है, फेयर इनफ। सो ये थी मेरी Tier list. आप कमेंट करके बताइए कि इसमें से आप क्या-क्या चेंजेस करते, क्या-क्या थोड़ा reshuffle करते। बाय the way बहुत ऐसे नाम थे जो इस लिस्ट में थे भी नहीं, जैसे सुरेश रैना नहीं था, इरफान पठान नहीं था, यूसुफ पठान भी नहीं था। आप बताइए कौन-कौन मिसिंग थे। तब तक के लिए see you in the next one.